Andhra Pradesh की चंद्रबाबू नायडू की सरकार इसे लेकर पिछली जगनमोहन रेड्डी सरकार को घेर रही है और ये कह रही है कि करोड़ों हिंदुओं की आस्था के साथ खिलवाड़ किया गया है। भगवान बालाजी के भोग में जो लड्डू लगाए गए उसमें फिश ऑयल यानी कि मछली का तेल मिला है, बीफ टैलो यानी कि गाय की चर्बी से बनी घी और सुअर की चर्बी का इस्तेमाल किया गया है।
That animal fat was used
Tirupati Tirumala Devasthanam में इस्तेमाल होने वाले घी में एनिमल फैट है। हमने वहाँ से सैंपल लिए थे, उन्हें national dairy development board Gujarat की लैब में भेजा गया। उनकी लैब में इस बात की पुष्टि हो गई है कि लड्डू तैयार करने में लगने वाला घी बनाने में गाय की चर्बी, लार्ड और फिश ऑयल का इस्तेमाल किया गया। ये हिंदुओं के साथ धोखा है, न सिर्फ भारत के हिंदुओं के साथ बल्कि पूरी दुनिया के हिंदुओं के साथ। जो परंपरा सदियों से चली आ रही थी उसे तोड़ दिया गया और जो प्रसाद भगवान को दिन में तीन बार चढ़ाया जाता है वो इस घी से मिलाकर बनाया गया।
morning, afternoon and night.
देखिए, अब आप ये सोच रहे होंगे कि इसका खुलासा कब और कैसे हुआ। तो नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड को कब सैंपल भेजा गया? दरअसल चार महीने पहले आंध्र प्रदेश में विधानसभा के चुनाव हुए थे, जिसमें जगन मोहन रेड्डी की करारी हार हुई और 12 जून को चंद्रबाबू नायडू ने आंध्र प्रदेश की कमान संभाली, सीएम के तौर पर शपथ ली। नायडू सरकार के गठन के बाद 9 जुलाई को तिरुपति मंदिर बोर्ड ने घी के सैंपल को जांच के लिए भेजा। एक बार मैं आपको पूरी टाइमलाइन बता देती हूं कि कैसे खुलासा हुआ, कब जांच के लिए भेजा गया, तिरुपति प्रसादम में चर्बी कांड का खुलासा कैसे हुआ। तो 12 जून को चंद्रबाबू नायडू की सरकार बनी, जगनमोहन रेड्डी की हार हुई थी। 9 जुलाई की बात है, मंदिर ट्रस्ट ने जांच के लिए सैंपल भेजा। 16 जुलाई एनडीडीबी की जांच रिपोर्ट सामने आई और 22 जुलाई को मंदिर ट्रस्ट की बैठक हुई। हालांकि ये जरूर कहा गया कि उस रिपोर्ट को ऑफिशियल नहीं किया गया था। 23 जुलाई फिर से सैंपल भेजा गया, क्योंकि पूरी तरह से कंफर्मेशन की बात यहां पर कही जा रही थी कि जब तक पूरी तरह से कंफर्मेशन नहीं हो जाती है तब तक इस रिपोर्ट को सार्वजनिक नहीं किया जाएगा। 18 सितंबर एनडीडीबी की जांच रिपोर्ट एक बार फिर से आई और अब देखिए जिसमें इस बात की पुष्टि हुई है, इस बात का खुलासा किया गया है कि जो प्रसादम बन रहा था तिरुपति बालाजी मंदिर में, उसमें फिश ऑयल था, उसमें गौमांस की चर्बी थी, उसमें सुअर की चर्बी मिली हुई थी और ये बहुत गंभीर आरोप है। हालांकि जो मंदिर ट्रस्ट है उनके एक अधिकारी ने यह भी बताया कि काफी टाइम से पब्लिक डोमेन में ये रिपोर्ट थी, लेकिन किसी का ध्यान उस ओर नहीं गया। अब ये पूरा मामला बहुत ज्यादा गंभीर हो गया है। केंद्र सरकार की इसमें इन्वॉल्वमेंट हुई है। स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा ने इस पूरे मामले को लेकर रिपोर्ट भी मांगी है कि आखिर प्रसादम में किस तरह से हेरफेर की जा रही थी। हालांकि चंद्रबाबू नायडू की ओर से यह जरूर बताया गया है कि जिस कंपनी के साथ जगनमोहन रेड्डी सरकार ने कॉन्ट्रैक्ट किया था, यानी कि जहां से घी लिया जा रहा था, फिलहाल उसे ब्लैक लिस्टेड कर दिया गया है और नए कॉन्ट्रैक्टर को अब प्रसादम का कॉन्ट्रैक्ट दे दिया गया है, यानी कि अब घी की सप्लाई किसी दूसरी जगह से हो रही है। लड्डू की पवित्रता का पूरा ख्याल रखा जा रहा है, ये दावा चंद्रबाबू नायडू की ओर से किया गया है।
కడాన తిరుమల లడ్డు కూడా నాసిరకం.
तिरुपति बालाजी लड्डू में भी मिलावट की गई।
నాకైతే ఆశ్చర్యం వేస్తుంది.
मुझे आश्चर्य हो रहा है कि इतनी बार शिकायत भी की गई, लेकिन ध्यान नहीं दिया गया।
ఎన్ని కంప్లైంట్ చేసినా కడాన వెంకటేశ్వర స్వామి పవిత్రతను దెబ్బతీశారు.
बालाजी की पवित्रता को नुकसान पहुंचाया। उनका काम बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण रहा। अन्न प्रसादम में भी फूड स्टैंडर्ड की अनदेखी की गई।
ఎన్నోసార్లు చేశారు. ఎంత దుర్మార్గంగా ప్రయత్నం చేశారంటే అంత దుర్మార్గంగా ప్రవర్తించారు.
भगवान को समर्पित किए जाने वाले प्रसाद के लिए इस्तेमाल में लाई जाने वाले सामग्री की गुणवत्ता के साथ समझौता किया गया।
అయితే విధంగా ఓసారి బాధేస్తుంది.
ये बताते हुए दुख होता है कि प्रसाद में घी के बदले एनिमल फैट का उपयोग किया गया।
నాసి రకమైన ఇంగ్రీడియంట్సే కాకుండా ఎనిమల్ ఫ్యాట్ కూడా వాడారు.
अब हमने प्रसाद की गुणवत्ता पर काम करना शुरू किया है।
ఏది గీకి బదులు ఈరోజు స్వచ్ఛమైన గీ తెమ్మన్నాం, ప్రక్షాళన చేయమన్నాం, నాణ్యత పెరిగింది, ఇంకా కూడా నాణ్యత పెంచుతాం.
प्रसाद बनाने के लिए शुद्ध घी का इस्तेमाल किया जा रहा है। भगवान बालाजी हमारे राज्य में है, यह हमारी खुशकिस्मती है। दुनिया भर से लोग यहाँ पहुँचते हैं। ऐसे में हमें तिरुपति की पवित्रता का पूरा ध्यान रखना होगा।
అల్టిమేట్గా వెంకటేశ్వర స్వామి మన రాష్ట్రంలో ఉండడం.